नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। राहुल गांधी जो हमेशा से अपने बयानों को लेकर विवादों में नजर आते हैं, अब दोबारा से कुछ ऐसे उन्होंने बयान दिए हैं जो चर्चाओं का विषय बन चुके हैं और इन बयानों को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद sudhanshu trivedi ने भी Congress पर हमला बोला है। दरअसल सबसे पहले बात करते हैं यहां पर गारंटी की, जो गारंटी पिछले कुछ दिनों से बहुत ज्यादा सुनने को मिल रही है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से कि हम ये गारंटी देते हैं, हमारी सरकार बनेगी तो ये होगा। अब इसी बीच राहुल गांधी जो पिछले कुछ दिनों से लद्दाख में हैं, वहां पर अपने संबोधन में राहुल गांधी ने कहा है कि मैं गारंटी दे रहा हूं 2024 में हम BJP को हरा देंगे। तो ये राहुल गांधी ने गारंटी दी है लोगों को कि वो 2024 में BJP को हरा देंगे। उसके बाद लोगों की भी प्रतिक्रिया आ रही है कि पहले अपनी अमेठी वाली सीट तो बचा लीजिए। बहरहाल आप लोगों को क्या लग रहा है, आप भी अपनी राय जरूर रखिएगा इस पर। आइए अब विस्तार पूर्वक आपको बताते हैं और क्या-क्या कहा गया राहुल गांधी की तरफ से। दरअसल राहुल गांधी ने कहा कि 2024 में हम BJP को हरा देंगे और इसके साथ ये भी कहा कि madhya pradesh, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के चुनाव congress party जीतने वाली है। देखिए, हर पार्टी जो है वो अपनी जीत का दावा करती है कि हम जो है जीतेंगे, जितने भी राज्यों में चुनाव आ रहे हैं सब जगह हम जीतेंगे, ये हर कोई दावा करता है। बट असल सच्चाई क्या है वो जनता सब जानती है, क्योंकि जनता जनार्दन है, वही वोट देती है। लेकिन अब सुनिए, यहाँ पर लद्दाख दौरे के दौरान यहाँ पर जब वो अलग-अलग लोगों से मुलाकात कर रहे थे, इस दौरान उन्होंने जब ये कहा कि जो संस्थान है उनके ऊपर तंज कसते हुए कहा कि BJP के ऊपर एक हिसाब से उन्होंने संस्थानों को कब्जाने का आरोप लगाया और कहा कि एक बात समझनी होगी, लोकतंत्र में एक पार्टी दूसरी पार्टी से लड़ती है। आज हिंदुस्तान में ये नहीं हो रहा है। आज BJP ने हिंदुस्तान के सभी संस्थानों को कंट्रोल कर रखा है। अगर BJP ने सभी संस्थानों को कंट्रोल करके रखा है तो पिछले समय में जो चुनाव हुए, हाल ही में सबसे लेटेस्ट चुनाव कहां हुए विधानसभा के? कर्नाटक में हुए। कर्नाटक में Congress की सरकार कैसे बनी? क्या राहुल गांधी जी इस बात का जवाब देंगे अगर सभी संस्थानों पर BJP का कब्जा है? उससे पहले भी अगर थोड़ा सा पीछे चले जाएं, दिसंबर माह में गुजरात और हिमाचल प्रदेश में एक साथ चुनाव हुए। गुजरात में BJP की सरकार बनी, हिमाचल प्रदेश में Congress की सरकार बनी। क्या राहुल गांधी इस बात का जवाब देंगे कि हिमाचल प्रदेश में Congress की सरकार कैसे बन गई जब BJP का कब्जा है संस्थानों पर? और कर्नाटक में भी इससे पहले BJP सरकार थी, हिमाचल प्रदेश में भी BJP सरकार थी। क्या इस बात का जवाब देंगे या केवल और केवल जनता को बरगलाने का काम करेंगे? बहरहाल आगे मीडिया के लिए कह रहे हैं, कह रहे हैं कि क्या आपको लगता है कि फ्री और फेयर मीडिया है, क्या आपको लगता है मीडिया हिंदुस्तान में निष्पक्ष है? BJP ने सभी संस्थानों पर आक्रमण करके रखा हुआ है और मीडिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो, चुनाव आयोग हो या फिर न्यायपालिका हो, BJP सब पर आक्रमण कर रही है। अब देखिए एक एक करके जो यहाँ पर इस्तेमाल किए गए इनकी तरफ से संस्थानों के नाम, इनके बारे में अगर आपको बताऊं, सबसे पहले वो बात कर रहे हैं मीडिया की। हाल ही में जो बड़े खुलासे हुए एक मीडिया ग्रुप को लेकर के कि कहां से फंडिंग हो रही है, कहां से सब चीजें, उस पर तो कुछ नहीं बोले राहुल गांधी, क्योंकि खुद जो है चाइना जाकर एग्रीमेंट करके आए हुए हैं, तो उस पर क्या बोलेंगे। बहरहाल आगे बात कर रहे हैं ब्यूरोक्रेसी की। सबने देखा हाल ही में क्या हुआ दिल्ली के अंदर, जब पावर्स मिली दिल्ली सरकार को, तो जो अधिकारी यहां पर घोटालों की जांच कर रहे थे उनको हटा लिया गया सबसे पहले, लेकिन वो नहीं दिखेगा राहुल गांधी को। क्यों? क्योंकि वो तो गठबंधन में उनके साथ हैं, आम आदमी पार्टी के साथ हैं। आगे बात कर रहे हैं चुनाव आयोग की। फिर वही सवाल, चुनाव आयोग अगर BJP ने कंट्रोल किया हुआ है तो कर्नाटक में, हिमाचल प्रदेश में Congress की सरकार कैसे बनी? क्या राहुल गांधी इस बात का जवाब देंगे? आगे कह रहे हैं न्यायपालिका, न्यायपालिका पर सवाल उठा रहे हैं कि न्यायपालिका सब पर आक्रमण करके रखा हुआ है। ये जो हाल ही में राहुल गांधी की संसद सदस्यता बहाल हुई, न्यायपालिका की वजह से ही बहाल हुई। बड़े-बड़े जश्न मनाए गए congress party की तरफ से, मिठाइयां बांटी गई। अगर ये न्यायपालिका BJP ने कंट्रोल कर रखी है तो फिर राहुल गांधी की संसद सदस्यता बहाल कैसे हुई? बहुत बेसिक सी चीजें हैं, लेकिन जानबूझ करके कुछ ना कुछ बोलना है। तो आजकल अगर आप अपोजिशन की स्पीच को सुनेंगे तो केवल यही कहेंगे, सब कुछ बेच दिया, आक्रमण कर दिया, संस्थानों को कब्जा लिया, केवल यही कहेंगे। और जिस चुनाव आयोग को लेकर के राहुल गांधी जी, आप ही की पार्टी के नेता, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष, बंगाल से आने वाले अधीर रंजन चौधरी पंचायत चुनाव में पश्चिम बंगाल में सरकार पर लगातार हावी हो रहे थे, सवाल पूछ रहे थे, आप तो उन्हीं के साथ गठबंधन करके बैठ गए। Congress के ही कार्यकर्ताओं की वहां पर हत्या हुई, लेकिन आप उनके साथ गठबंधन करके बैठ गए। वहां पर आपको चुनाव आयोग नजर नहीं आया, टीएमसी के लिए आपने ये बात तो नहीं कही, जबकि वो विजुअल सबने देखे हैं क्या हुआ है वहां पर चुनावों के दौरान, पंचायत चुनाव के दौरान, और कैसी हिस्ट्री रही है वहां की। बहरहाल आगे वो कह रहे हैं BJP जो है पिछला चुनाव नहीं जीतती अगर मीडिया फेयर होता। देखिए, कह रहे हैं पूरे सिस्टम को कब्जा लिया, लोगों को डरा रखा है, इंस्टीट्यूशंस को दबा रखा है और इसीलिए जो है यहां पर हम पिछला चुनाव हार गए। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कभी नहीं लेंगे, इससे ये समझ में आता है। Congress हारी, ठीकरा किस पर फोड़ रहे हैं? मीडिया पर। मीडिया फेयर नहीं था। Congress कहां थी जमीन पर? आप कितनी देर तक जो है अमेठी में रुके रहे? अमेठी में जहां से आपकी हार हुई पचपन हजार से ज्यादा वोटों से, कितनी बार आपने दौरा किया अमेठी का राहुल गांधी जी? और वहां जब अब चुनाव हार गए हैं, अब दोबारा इतने सालों में कितनी बार गए आप लोगों के बीच? कितनी बार जाकर के आपने लोगों की समस्याएं जानी? नहीं गए आप। और उसके बाद जब हार होती है तो बोलते हैं कि देखिए इंस्टीट्यूशंस को कब्जा रखा है, मीडिया फेयर नहीं है, इसलिए हम हार गए। तो कर्नाटक और हिमाचल में कैसे जीत गए? आगे राहुल गांधी ने यह भी कहा कि Congress सिर्फ एक राजनीतिक पार्टी नहीं है, ये एक विचारधारा है, एक सोच है, हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों के दिलों में है, इसमें संविधान के मूल्य भी हैं, लोगों के लिए सम्मान है, आप भाजपा का राज देख रहे हैं। तमाम बातें congress party का महिमा मंडन कर रहे हैं, लेकिन राजस्थान में क्या हो रहा है उस पर कुछ नहीं बोलेंगे, उस पर चुप्पी साधे रखेंगे, उस समय बिल्कुल साइलेंट मोड पर चले जाएंगे, लेकिन बातें बड़ी-बड़ी करेंगे। Congress एक विचारधारा है और सोच है। बहरहाल ठीक है, कह सकते हैं लोगों को लुभाने के लिए। इसी बीच ये भी उन्होंने कहा कि चीन ने जो है वो जमीन हथिया ली है और प्रधानमंत्री सच नहीं बोल रहे। बार बार राहुल गांधी ये चीज बोलते हैं, जबकि संसद में जब शीतकालीन सत्र में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इस बात का जवाब दिया कि इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है, उस समय राहुल गांधी एक भी दिन, एक भी दिन शीतकालीन सत्र में संसद में ही नहीं आए थे। बाहर से बैठ करके आरोप लगा दिए और एक भी दिन शीतकालीन सत्र में नहीं पहुंचे, जबकि विदेश मंत्री एस जयशंकर ने जवाब दिया, वहां पर बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, कहां गई है जमीन, और कहीं भी कुछ भी आंकड़ा दे देते हैं। अब लद्दाख में पहुंचे, अब लद्दाख में दोबारा ये चीज बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि हजारों किलोमीटर जमीन जो है हमारी चीन ने छीन ली है। कहां छीन ली राहुल गांधी जी, बताइए ना जरा आकर के। डिजिटल युग है, मैप है सबके पास, सब बताइए कहां छीन ली। केवल आकर के मनगढ़ंत आरोप लगाना, सरकार बार बार बोल रही है ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन नहीं मानेंगे। अभी कुछ देर पहले यहां पर sudhanshu trivedi उनकी तरफ से जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और यहां पर पूछा गया है कि समझ में नहीं आ रहा है, sudhanshu trivedi की तरफ से कहा गया कि बार बार इनका जो है राहुल गांधी का चीन की बातों पर इनको इतना प्यार क्यों आता है, चीन पर इतना प्यार क्यों है इनका। और सवाल यह भी उठता है, आज ये बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, हमने देखा पिछले कुछ सालों में जो भी झड़पें हुई हैं वो सबने देखी, गलवान वैली हो, डोकलाम हो, लेकिन उसमें भारत हमेशा जो है वो आगे रहा है, अटैकिंग मोड पर रहा है। अगर कैजुअलिटीज हुई हैं दोनों जगह में तो वहां पर ज्यादा कैजुअलिटीज हुई हैं, चीनी सैनिकों की ज्यादा कैजुअलिटीज हुई हैं, लेकिन नहीं, ये राहुल गांधी नहीं मानेंगे क्योंकि इनको भारत देश में जो चीज़ कही जाती है उस पर तो भरोसा है नहीं इनको, बाकी अन्य देश का कोई कुछ कहेगा उस पर पूरा आंख मूंद कर भरोसा है इनको, ये सच्चाई है। यही कहा अभी sudhanshu trivedi ने, उन्होंने यही कहा कि बार-बार जो है चीन की बातों पर इनका प्यार क्यों आता है। और डोकलाम के दौरान जब डोकलाम इशू चल रहा था, चीनी राजदूत के साथ उन्होंने जो खाना खाया उसका खुलासा खुद तो नहीं किया था, बल्कि चीन ने इस मुलाकात की तस्वीरें दुनिया में शेयर की थी, उसके बाद ये सच्चाई सामने आई थी। 2008 में तो जाकर के एमओयू साइन किया था वहां की सीपीसी के साथ, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ। बहरहाल और भी तमाम चीज़ें जो है उनकी तरफ से कही गई कि congress party का आखिरकार क्या रिश्ता है चीन के साथ, वो अपने रिश्ते को जो है स्पष्ट यहाँ पर करते हैं, क्योंकि pm modi के नेतृत्व में हमारी सरकार आने के बाद जो sudhanshu trivedi ने कहा कि 2020 में बीजिंग के एक थिंक टैंक ने जिस हिसाब से बताया, वो टाइनमैन स्क्वायर का जिक्र उन्होंने किया कि उसके बाद सबसे ज़्यादा प्रभावित जो है यहाँ पर कूटनीतिक जो यहाँ पर पीछे है चाइना, वो टाइनमैन स्क्वायर मसक्कर के बाद 2020 में है, उस गलवान वैली झड़प के बाद। अब आप सोच रहे होंगे टाइनमैन स्क्वायर मसक्कर क्या था। दरअसल 4 जून 1989 को, 1989 के बाद कब, 2020 में, 2020 में गलवान वैली के बाद जो है चीन सबसे ज्यादा पिछड़ा हुआ नजर आया उस समय, क्योंकि लाखों छात्र जब डेमोक्रेसी को लेकर के प्रोटेस्ट कर रहे थे तो टैंक चला दिए गए थे उन पर टाइननमैन स्क्वायर में, और हजारों लोगों की मौत हुई थी। उस समय वो देश जो है कूटनीतिक मामलों में पीछा गया। और अब जो रिपोर्ट सामने आई एक थिंक टैंक के मुताबिक 2020 में इस झड़प के बाद वो उतना पीछे नजर आया। बहरहाल, लेकिन ये सब फैक्ट्स जो हैं शायद राहुल गांधी इन सबको नहीं देखते हैं और केवल अपनी जो है चुनावी रणनीति के तहत जो है तमाम चीज़ें कहते हैं बिना फैक्ट्स के। और कहा है उन्होंने गारंटी दी है कि 2024 में सरकार बनाएंगे, चारों राज्यों में भी सरकार बनाएंगे। आपका क्या कहना है इस पूरे मामले पर, आपकी क्या राय है? आपकी राय जो भी हो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।